36 गड की सडके तो वैसे सभी जगा आपको चकाचक दिखेंगे लेकिन एक जिला ऐसा है जहां कि कुछ सडकों से गुजरना दुश्वार हो गया है यदि आप उस सडक पर पहुँच भी गए तो कीचन में फस जाएंगे पैदल जाने की कोशिश की तो गिरते पढ़ते निकल क बाहरा जाएंगे जी हां हम बात करें हैं कोरबा जिले के रतनपूर से पाली घट गोरा जाने वाली राष्टे राजमार की जहां कि सडक यात्रियों के लिए परिशानी का सबब बन गया है कार बस बाइक प्रक अमूलेंस तक में सडक पर दम तोड़ दिया है गाड़ी से रास्ते में यात्रा करना तो दूर पैदल चलना एक चैलेंज से कम नहीं है हाथसों का शिकार हो रहे हैं क्योंकि घुटनों तक कीचर और सडक में बड़े बड़े गड़े हैं रोज पस रहा गाड़ियों की जाम की वज़े से घंटो जाम लगा रहता है तो सडक पर धसना भी होगा सडक की सिस्थिती को देखते हुए बस संचालक संग परिशान हो चला है इस रोड में दिन में कम से कम सो बस और रात में 50 बसों का संचालन होता है यानि करीब 50,000 यात्री स्मार्गम से जान जोकिम में डालकर यात्रा करते हैं रोज दुरगटना का शिकार हो रहे हैं बार-बार शिकायत के बाद भी आस तक किसी ने इसकी सुध नहीं ली है हलात ये हो गए हैं कि अब बस संचालक संग ने सडक नहीं सुधारने पर बस संचालन रोकने की चतामनी दी है इसके शिकायत बिलासपूर संभांग या युक्त से मिल कर की गई है पहले भी कई ब रही है और बड़े-बड़े गड़ों के साथ यहां कीचडवत दलदल पैदा हो गया है जिसमें लगातार आने जाने वाले वाहन पस रहे हैं नगर से होकर गुजरी एह सडक अब किसी पिछडे गाव की सडक को भी मात देती नजर आ रही है जिसके सुधार की दिशा में न सब्सक्राइब के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंने वाले